स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल invest adda में। दोस्तों मंथली बेसिस पर पैसे को निवेश करना और वो भी एक ऐसी जगह जहां पर आपको एक स्टेबल रिटर्न मिल पाए और कंपाउंड रिटर्न से आप एक बेहतरीन फंड बना पाए, तो आपके पास SBI का एक बेहतरीन फंड मौजूद है जो अभी जल्दी में स्टार्ट हुआ है। दोस्तों इस फंड के अंदर लगातार जब से स्टार्ट हुआ है काफी ज्यादा लोगों ने पैसे को निवेश किया है, क्योंकि खासकर इस सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का फोकस होने की वजह से इस सेक्टर में हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। अगर हम आज भी इस mutualfund प्लान के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो फिर हम मंथली बेसिस पर सिर्फ चौबीस सौ रुपये निवेश करके भी SBI के इस धाकड़ फंड में 25 करोड़ 40 लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। और उसकी वजह कि इस फंड के अंदर अभी स्टार्टिंग टाइम में हम पैसे को डालते हैं तो हमें मंथली बेसिस पर कम एनएवी के प्राइस की वजह से यूनिट काफी ज्यादा मिल जाएंगी और दोस्तों लॉन्ग टाइम में इस फंड के अंदर हमें एक बेहतरीन परफॉर्मेंस मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर इस सेक्टर की जितनी भी कंपनीज हैं उसमें चाहे हम स्मॉल कैप कंपनी की बात करें या फिर लार्ज कैप कंपनीज की, ये ऐसी कंपनी है जिनमें हमें फ्यूचर में एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है और जिसका फायदा इस mutualfund प्लान के थ्रू हम पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। क्योंकि जब हमारी इनकम होती है कम और हम एक निवेश प्लान करना चाहते हैं तो हमारे पास सबसे बेस्ट तरीका है कि हम मंथली बेसिस पर पैसे को डाल सकते हैं और इसी से हम एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब भी आप mutualfund प्लान के अंदर मंथली बेसिस पर पैसे को डालते हैं तो फिर आपको ये पता होना चाहिए कि आपको किस तरह से पैसे को निवेश करना है और आप कैसे एक बड़ा फंड बना सकते हैं। क्योंकि अगर हम पिछले आठ से दस साल की बात करते हैं तो mutualfund प्लान के अंदर हमें कमाल का रिटर्न मिला है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे भी फंड है जिनके अंदर हमें फ्यूचर में एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। क्योंकि दोस्तों अगर हम सेक्टर वाइज mutualfund की बात करते हैं तो उसमें पिछले दो तीन साल से सबसे अच्छा रिटर्न अगर हमें कहीं मिला है तो उसमें पावर सेक्टर, इंफ्रा सेक्टर और एनर्जी सेक्टर के फंड शामिल है। इसके अलावा पीएसयू कंपनीज ने भी हमें अच्छा रिटर्न दिया है। लेकिन दोस्तों खासकर ऐसे फंड जिनमें फ्यूचर में ग्रोथ काफी शानदार है तो उसमें एनर्जी सेक्टर को हम शामिल कर सकते हैं। इसमें दोस्तों चाहे हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की बात कर लें या फिर पावर सेक्टर की कंपनीज की, ये ऐसी कंपनी है जिनमें हमें फ्यूचर में ग्रोथ मिलने वाली है और जिसका फायदा अगर हमें आज लेना है तो mutualfund प्लान के थ्रू हम उठा सकते हैं। क्योंकि अगर आप डायरेक्ट एक या दो कंपनी में पैसे को निवेश करते हैं तो फिर पैसे पर रिस्क बढ़ जाएगा, लेकिन अगर आप सारी कंपनियों में निवेश करेंगे एनर्जी सेक्टर की में तो फिर यहाँ पर आपके पास बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत है। लेकिन अगर आप मंथली बेसिस पर पैसे को डालते हैं तो फिर दोस्तों आप चौबीस सौ रुपये मंथली निवेश करके भी पच्चीस करोड़ रुपए से ज्यादा का फंड बना सकते हैं। बस इसके लिए आपको यह देखना होगा कि किस तरह से आपको पैसे को निवेश करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी डिटेल समझेंगे इस फंड की और देखेंगे कि यहाँ पर कैसे आप चौबीस सौ रुपये मंथली से पच्चीस करोड़ चालीस लाख रुपए का फंड बना सकते हैं।
उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट जरूर है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों हम जिस फंड की बात कर रहे हैं ये फंड है sbi का एनर्जी फंड। दोस्तों इस फंड के बारे में आपने जरूर सुना होगा क्योंकि ये फंड अभी मार्च के मंथ में स्टार्ट हुआ था। कुछ महीने हुए इस फंड को, लेकिन दोस्तों तब से लेकर अब तक भी फंड ने साढ़े सत्रह परसेंट तक रिटर्न दिया है। अभी दोस्तों मार्केट के करेक्शन की वजह से यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन जरूर है, लेकिन उसके बावजूद फंड का रिटर्न काफी बेहतर है। और दोस्तों इसके फंड के एनएवी का प्राइस भी अभी काफी कम है और जब ये एनएफओ आया था तो दस रुपए के एनएवी का प्राइस था। करेक्शन की वजह से ये नीचे भी गया था, लेकिन अभी वापस से फंड के अंदर एक बेहतरीन रिटर्न मिला है। और दोस्तों फ्यूचर में भी इस फंड में हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है क्योंकि इस फंड के अंदर जितनी भी कंपनीज हैं उन्होंने हमें काफी जबरदस्त रिटर्न दिया है। और अगर हम एनर्जी बेंचमार्क की भी बात कर लें, उसका रिटर्न भी पिछले दो तीन साल से काफी जबरदस्त रहा है। और दोस्तों इसी वजह से अगर हम इस फंड में सिर्फ छब्बीस परसेंट का भी रिटर्न एक्सपेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर चौबीस सौ रुपये मंथली अगर हम अगले छह साल तक निवेश करते हैं तो फिर हम एक लाख बहत्तर हजार आठ सौ रुपये का निवेश करके भी चार लाख सोलह हजार रुपये तक फंड बना सकते हैं। लेकिन अगर हम पैसे को डालते हैं बारह साल के लिए तो फिर हम चौबीस सौ रुपये मंथली निवेश करते रहने से तीन लाख पैंतालीस हजार छह सौ रुपये का निवेश करके भी तेईस लाख पैंसठ हजार रुपये का फंड बनाएंगे और बीस लाख बीस हजार रुपए का इसमें रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर हम पैसे को निवेश करते हैं अट्ठारह साल के लिए तो फिर हम पांच लाख अट्ठारह हजार चार सौ रुपए का निवेश करके भी एक करोड़ चौदह लाख रुपए का फंड बनाएंगे और एक करोड़ नौ लाख रुपए का इसमें रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर हम चौबीस साल तक लगातार चौबीस सौ रुपये मंथली डालते हैं तो फिर हम इस फंड के अंदर छह लाख इक्यानवे हजार दो सौ रुपये का निवेश करके भी पांच करोड़ इकतालीस लाख रुपए का फंड बनाएंगे और पांच करोड़ चौंतीस लाख का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर हम तीस साल तक लगातार चौबीस सौ रुपये मंथली डालते हैं तो फिर हम आठ लाख चौंसठ हजार रुपये का निवेश करके इस फंड के अंदर पच्चीस करोड़ चालीस लाख रुपए का फंड बनाएंगे और पच्चीस करोड़ इकतीस लाख रुपए का रिटर्न इस फंड के अंदर हमें मिल सकता है। क्योंकि अगर हम दोस्तों इस SBI एनर्जी फंड के पोर्टफोलियो की भी बात कर लेते हैं तो यहाँ पर कुल मिलाकर अभी फंड में पच्चीस एनर्जी सेक्टर की दमदार कंपनी शामिल है जिसमें फंड के पैसे को निवेश किया गया है, जबकि इस फंड का सत्ताईस परसेंट पैसा रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर ही डाला गया है। इसके अलावा NTPC, Bharat petroleum, coal India, Petronet LNG, power grid corporation, Indian oil, Hitachi energy और टोरेंट पावर, यानी कि दोस्तों ये दमदार कंपनी है जिनके अंदर फंड के पैसे को निवेश किया गया है। और यहाँ पर दोस्तों इन कंपनीज में हमें एक बेहतरीन ग्रोथ आने वाले टाइम में भी मिल सकती है, जिसका फायदा हम इस mutualfund प्लान के थ्रू पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। जबकि एनर्जी सेक्टर के अंदर ही फंड का अड़सठ परसेंट पैसा यूज किया गया है और कैपिटल गुड्स के अंदर करीब चौदह परसेंट। लेकिन अगर हम दोस्तों फंड के सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर की बात करते हैं जो है एनएवी, नेट एसेट वैल्यू का प्राइस, और दोस्तों ये अभी है सिर्फ ग्यारह रुपये पिछहत्तर पैसे, यानी कि हम जो भी पैसा निवेश करते हैं और जो भी करंट एनएवी का प्राइस होता है इसी प्राइस के हिसाब से हमें यूनिट अलॉट की जाती है और इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर सकते हैं। दोस्तों दस हजार आठ सौ चौरानवे करोड़ यानी कि करीब ग्यारह हजार करोड़ रुपए के आसपास इस फंड का यूएम है और फंड के अंदर लमसम अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो आप पाँच हजार रुपए से निवेश कर सकते हैं और एसआईपी के थ्रू अगर आप पैसा डालना चाहते हैं तो फिर आप पाँच सौ रुपये मंथली से भी निवेश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चे की, तो यह है 0.56%, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर आपको एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। एग्जिट लोड 1% है अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं तब। जबकि अगर हम टैक्स की बात करते हैं तो रिटर्न पर 20% का टैक्स होता है Mutual Funds के अंदर एक साल से पहले, लेकिन एक साल के बाद 1,25,000 से ज्यादा अगर आपको प्रॉफिट होता है तो आपको 12.5% का एलटीसीजी टैक्स देना होता है। जबकि दोस्तों अगर हम बात करते हैं SBI mutual fund house की, तो एसेट के हिसाब से रैंक है नंबर 1, यानी सबसे ज्यादा लोग अगर mutualfund प्लान के थ्रू पैसे को निवेश करते हैं तो उनकी पहली पसंद SBI AMC होता है और यहाँ पर लोग सबसे ज्यादा पैसा निवेश करते हैं। इस एएमसी के पास 10,37,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का यूएम है और 1987 में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था, यानी कि SBI AMC काफी पुराना फंड हाउस है और लोगों ने यहाँ पर काफी ज्यादा पैसे को निवेश भी किया है। तो दोस्तों SBI के इस एनर्जी फंड के अंदर अगर हम आज भी मंथली बेसिस पर पैसे को डालते हैं तो फिर हम यहाँ पर पैसे को निवेश करके मंथली बेसिस पर अगर हम 2400 रुपये भी डालते हैं तो उससे भी हम एक बड़ा फंड बना सकते हैं। शॉर्ट टर्म में भले ही आपको करेक्शन मिले, लेकिन टारगेट अगर लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का होगा तो फिर आप अपने किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।